नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 17। कह रहा है a window of a house is h metre above the ground. From the window angles of elevation and depression of the top and the bottom of another house is situated on the opposite side of the lane. ठीक, सुनो इस क्वेश्चन को पढ़ के जो मुझे समझ में आ रहा है, मुझे ये समझ में आ रहा है कि जहाँ से वो देख रहा है ना सामने वाले हाउस को, तो सामने वाला जो हाउस है वो उसकी हाइट ज्यादा है। पता है क्यों? अभी पता चलेगा आपको। देखिए ये क्या है, लेन एक लेन मतलब कोई गली बनी है, गली के इस तरफ क्या है एक हाउस है और गली के उस तरफ हाउस है। तो ये वाला हाउस है, ये लेंथ में थोड़ा बड़ा है, यानी कि इसकी हाइट ज्यादा है। ठीक, अब देखो यहाँ हाउस, ये भी यहाँ पे भी हाउस है और ये हाउस पे यहाँ कहीं क्या है एक विंडो है, पॉइंट डब्ल्यू पे क्या है विंडो। ऊपर तक भी हाउस होगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, ये हाउस और भी लंबा होगा, लेकिन मैंने उसको बनाया नहीं क्योंकि मुझे कहाँ से मतलब है, मुझे विंडो से मतलब है। क्यों सर? क्योंकि वो देखता कहाँ से, विंडो से देखता है। ये फर्स्ट वाला हाउस है जिसकी विंडो से क्या करेगा, सामने वाले हाउस के, सामने वाले हाउस को देखेगा। क्या देखेगा, एक बार टॉप को देखेगा और एक बार बॉटम को देखेगा। पढ़ लीजिए क्वेश्चन, कह रहा है कि a window of a house h metre above the ground. ठीक, तो ये वाला पॉइंट सपोज जी है, जी और डी, ठीक है, जी डी क्या है, ग्राउंड है, ठीक, लेन है। तो यहाँ से एच मीटर ऊपर जाके, तो ये एच गिवन है आपको, ये देखिए यहाँ से एच मीटर ऊपर जाके क्या करता है ये, फ्रॉम द विंडो, यहाँ डब्ल्यू पॉइंट पे विंडो है और यहाँ से क्या करता है, the angle of elevation and depression of the top and bottom of another house situated on the opposite side of the lane are found to be alpha and beta respectively. मतलब सुनो, ये क्या है, सामने वाले हाउस का टॉप है, सामने वाले हाउस का क्या है ये टॉप है, और सामने वाले हाउस का ये क्या है बॉटम है। ठीक, तो एक काम करो, सबसे पहले यहाँ से यहाँ देखोगे और यहाँ उसको देखने से पहले एक काम करो, सामने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, मतलब लेन के पैरेलल ये हॉरिजॉन्टल ड्रॉ करो ऐसे करके, ये, ये लीजिए, और ये वाले पॉइंट का नाम रख दिया सपोज पी, और ये वाला टॉप वाला पॉइंट है सपोज टी। ओके स्टूडेंट्स, अब इस विंडो से एक बार इसने इसको यहाँ पे देखा, ये देखिए, तो ये एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा। और एंगल ऑफ एलिवेशन कैसे पहचानेंगे, क्योंकि उसने हमको बात करी है जब क्वेश्चन पढ़ रहा था वो, तो उसने पहले अल्फा लिखा हुआ है और पहले उसने बात करी है, ये देखिए द एंगल ऑफ एलिवेशन की पहले उसने बात करी है और डिप्रेशन की बाद में, तो एंगल ऑफ एलिवेशन कितना हो जाएगा अल्फा। तो यहाँ से देखा उसने एंगल ऑफ एलिवेशन कितना बन गया, अल्फा बन गया। ठीक, और इसी तरीके से जब टॉप को देखेगा एंगल ऑफ एलिवेशन अल्फा बन गया, और इसी तरीके से उसने फिर बात करी and the depression of the, ये देखिए angle of elevation and depression of the top and bottom, मतलब एंगल ऑफ एलिवेशन किसके लिए, टॉप के लिए, और एंगल ऑफ डिप्रेशन किसके लिए, बॉटम के लिए। ठीक, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बॉटम के लिए कितना है, बीटा है। ओके, तो यहाँ से जब इसके बॉटम को देखेंगे तो एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना है, बीटा है। ये लीजिए, ये, ये देखिए, ये हो गया आपका बीटा।
ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा बच्चों, अगर ये बीटा है तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से ये भी क्या हो जाएगा बीटा, और ये इसके पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल अगर बीटा है तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से ये भी कितना हो जाएगा, बीटा हो जाएगा। ठीक है, ओके, तो ये हो गया। नाउ अब इसने हमसे क्या पूछा, prove that the height of the other house, other house मतलब सामने वाला हाउस जिसको वो देखता है, तो ये अदर जो हाउस है इसकी हाइट कितनी है, H into in the bracket one plus tan alpha into cot beta metre. Okay, no problem. देखो अगर ये एच है तो ये भी कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा। यस सर, ओके। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, हमने कहा कि भाई ये क्या है, एक्स है, और ये क्या है, टी से पी तक हमने इसको वाई अज्यूम कर लिया। ठीक, तो एक तरीके से आपको क्या निकालना है, हाइट ऑफ द, आपको क्या फाइंड करना है, height of the other house, जो सामने हाउस है उसकी हाइट कितनी ये निकालना है। तो ये आप डायग्राम से देखो, जो सामने वाला हाउस है वो डी से लेके टी तक है, टी डी पूरा, यानी कि आपको क्या निकालना है, y plus h, y plus h आपको निकालना है। अब ध्यान से सुनिए, y प्लस एच अगर आपको निकालना है तो y पता होना चाहिए, h की बात नहीं कर, h तो क्वेश्चन में, h तो गिवन क्वांटिटी, कॉपी में नोट लगाओ, h क्या है, गिवन क्वांटिटी है, देख लीजिए, h तो गिवन है, h थोड़ी ना निकालना है आपको, स्मॉल h वो तो गिवन है, वो एक तरीके का कांस्टेंट है, फिक्स है वो, उसको छोड़ो। तो h तो h है, उसको छोड़ दो। Y अगर आप निकालने में कामयाब हो गए और y को आपने यहाँ रख दिया, ऐड कर दिया किसमें, h में, तो आपका आंसर आ जाएगा। Height of the other house यहाँ पे हमने लिखा, आपको डायग्राम में दिखाया, y plus h, h fix है, किसी तरीके से y निकाल लो, और y किसके टर्म्स में निकालो, तो जवाब है y निकालना होगा हमें किसके टर्म्स में, गिवन क्वांटिटीज के टर्म्स में। और गिवन क्वांटिटीज क्या क्या है क्वेश्चन में, h, अल्फा और बीटा। तो y की वैल्यू आपको h, अल्फा और बीटा के टर्म्स में निकालनी होंगी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है। और सुनो, यहां से आपने x माना, ठीक, तो ये भी x हो जाएगा, लेकिन इस क्वेश्चन में x को निकालने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? X बस आपने ऐसे अज्यूम कर लिया कि भाई ये वाला जो लेन का, अ, मतलब जो दोनों हाउस के बीच का डिस्टेंस है वो क्या है, x है। ठीक है, ओके, तो आपने बस x को अज्यूम कर लिया है, x से हमारा यहाँ कुछ लेना देना नहीं, आपका फोकस किसके ऊपर रहेगा, y के लिए। तो हम यहाँ लिख दे रहे हैं x से लेना देना नहीं है, nothing to do with x। Okay, feel लेने के लिए हिंदी में लिख रहा था, nothing, nothing to do with x। Okay, now अब देखो, अब करना कुछ नहीं बच्चों इस क्वेश्चन में। हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले लेंगे triangle W G D. So in triangle W G D दिख रहा है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, यस सर। डब्ल्यू जी डी एक राइट एंगल ट्रायंगल, इसमें tan बीटा लगा दो, ये बीटा है ना, तो tan बीटा लगाओ। tan बीटा क्या होता है, tan बीटा क्या होता है, tan बीटा, Perpendicular upon base. Yes sir, ये बीटा है तो बीटा है, इसके लिए ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया क्या बेस, यानी कि एच बाय एक्स। तो टेन बीटा हो गया एच बाय एक्स। ओके ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो, एक्स इधर चलाएगा टेन बीटा इधर चलाएगा, तो एक्स बराबर क्या होगा एच बाय टेन बीटा। ये आप कई क्वेश्चन में कर चुके हो। इसको इधर भेजते हो तो इसको इधर, तो एक्स इधर चला गया टेन बीटा की जगह और टेन बीटा एक्स की जगह आ गया। तो एक्स की वैल्यू हमने एच और टेन बीटा के टर्म्स में निकाल ली, क्यों? क्योंकि एक्स से हमें कोई मतलब नहीं है, तो एक्स की वैल्यू निकाल के हम रख लेंगे। ठीक है, ये इक्वेशन नंबर वन बन गई। ओके स्टूडेंट्स, अब सुनिए, अब यहाँ पे देखो खास बात, क्वेश्चन में लेके आना है कॉट बीटा, यानी कि टेन बीटा नहीं चलेगा, हमको क्या लिखना है, हमको क्या लेके आना है कॉट बीटा। ओके, तो हम एक काम और कर लेते हैं लगे हाथ यहीं पर, ध्यान से सुनिए। इसको हम क्या लिखेंगे, एच अपॉन टेन बीटा को हम लिख सकते हैं H into one upon tan beta. Yes sir, लिख तो सकते हैं, H into one upon tan beta भी लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि एच इंटू वन एच हो जाएगा, अपॉन में टेन बीटा वापस इतना ही हो जाएगा, तो इसको हमने ऐसे लिखा, और वन अपॉन टेन बीटा क्या हो जाएगा cot beta. So H into one upon tan beta, भाई कॉट थीटा क्या होता है, वन बाय टेन थीटा ही तो होता है, तो वन बाय थीटा की जगह बीटा कर दो तो क्या हो जाएगा, वन बाय टेन बीटा क्या हो जाएगा कॉट थीटा। ओके, तो वन बाय टेन बीटा की जगह हमने क्या किया कॉट बीटा, ठीक, तो एच कॉट बीटा आ गया, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई H into cot beta. Okay, इसको आप कहीं पे बना के रख लीजिए इक्वेशन नंबर वन के तौर पे। ठीक, तो सपोज इसको हमने बनाया equation number one, x is equals to H into cot beta. Okay, ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। ओके स्टूडेंट्स, इतना आप कॉपी करो, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। कॉपी कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए स्टूडेंट्स फटाफट, कॉपी कर लिया। चलो अब, अब हम एक काम करते हैं बच्चों, हम लेते हैं छोटा वाला ट्रायंगल, कौन सा, T P W. Okay, so in triangle T P W, so T P W में बच्चों अगर आप लगाएँगे क्या, ध्यान से चेक करिए, टी पी डब्ल्यू में लगाएँगे अगर आप क्या, टेन अल्फा, ये अल्फा है तो टेन अल्फा लगाए हमने, ठीक। So tan alpha, tan alpha क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। ओके, तो ये परपेंडिकुलर क्या है, वाई, और बेस कितना है, एक्स, तो क्या हो जाएगा वाई बाय एक्स, साफ साफ दिख रहा है आपको, y by x. Okay students, अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, खास बात, खास बात यह है कि आपको वाई की वैल्यू निकालनी थी, ये मैंने आपको बताया। वाई की वैल्यू निकाल के एच में ऐड कर दोगे तो वाई प्लस एच हाउस की हाइट आ जाएगी, ठीक। तो वाई आपको निकालना है तो आप एक काम कर लो कि आप डायरेक्ट, अब तो बहुत ईजी हो गया, कुछ करना नहीं है, ध्यान से चेक करो, एक्स को इधर भेज दो और वाई इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, x into tan alpha, x into tan alpha, ये आ गया, तो बहुत आसान हो गया भाई, x into tan alpha is equals to y, तो y इज इक्वल्स टू, अब जिसको नहीं समझ में आ रहा है भाई कुछ नहीं किया है, ये देखो tan alpha is equals to क्या है, y by x, tan alpha के नीचे वन मान सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दो, this into this is equals to this into this, तो x into alpha, x into X into tan alpha is equals to y into one, यानी कि y, लो क्या दिक्कत है, y is equals to x tan alpha, ठीक। नाउ अब देखो यहाँ से आओगे, y is equals to x into tan alpha, ठीक। अब सुनो, x की वैल्यू आप निकाल चुके हो पहले ही, h cot beta रख दो यहाँ पे लाके, तो x की जगह क्या रखा हमने, h into cot beta, x की जगह, ये वाले x की जगह हमने क्या रखा, h cot beta into tan alpha, ठीक। ये लीजिए, तो यहाँ से आ गया आपके पास y का वैल्यू कितना, y का वैल्यू आ गया बच्चों कितना, h into cot beta into tan alpha. इसको थोड़ा सा और सुधार के लिखोगे तो y is equals to क्या हो जाएगा, h into cot beta into tan alpha बोलो या h into tan alpha into cot beta बोलो, थोड़ा थोड़ा हिंट क्वेश्चन से लेते रहो। ये देखो ऐसा कुछ आता है ना, tan alpha into cot beta, इसलिए मैंने ऐसा कुछ कर लिया, ठीक। tan alpha को पहले, cot beta को बाद में। ये आ गया आपके पास y। अब हाइट ऑफ द हाउस कितना आ जाएगा, हाइट ऑफ द हाउस कितना आ जाएगा, y प्लस h, ओके। तो y कितना आया है, वैल्यू रखो, ये पूरा आपका क्या है, y है, रख दीजिए, कितना हो जाएगा, y की जगह हम रखेंगे h into tan alpha into dot का मतलब into cot beta. ध्यान से चेक कर लो बच्चों, y की जगह हमने क्या रखा, y का वैल्यू हमने यहाँ पे रख दिया। ओके स्टूडेंट्स, सो y की जगह h tan alpha cot beta रख दिया और प्लस में h है, प्लस में क्या है, h है, ठीक। अब यहाँ ब्रैकेट लगा लो इस तरीके से और यहाँ से आप h कॉमन ले सकते हो, ये h into tan alpha into cot beta first term है और प्लस h क्या है, सेकंड टर्म, तो h कॉमन आ रहा है फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म में से, तो h कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ फर्स्ट टर्म में से h चला गया, क्या बचेगा, यहाँ बचेगा tan alpha into cot beta और प्लस h की जगह भाई h कॉमन हो गया तो यहाँ वन बचेगा बस। तो यहाँ से क्या हो गया आपके पास, देखो फाइनल आंसर मैं येलो कलर से लिख रहा हूँ, देखिए क्या हो गया, h बाहर है ऐसे ही और ब्रैकेट में रीअरेंज कर लो पहले भाई, tan alpha into cot beta plus one लिखो या one plus tan alpha into cot beta लिखो, बात क्या है ऐसे भैया, इसको इसमें ऐड करो या इसको इसमें, सही है, ठीक। तो वन और प्लस क्या हो जाएगा, tan alpha into cot beta, ये लीजिए, hence proved. Height of the house कितना आ गया, ठीक है, ये हाइट ऑफ द हाउस कितना था, टी से लेके डी तक, तो ये टी डी हमने यानी कि y प्लस स्मॉल एच हमने कितना प्रूव कर दिया जो हमको लेके आना था, ये देख लीजिए आप, ठीक है, ये गलती से कट गया है, आप देख लेना, tan अल्फा लिखा है यहाँ पे, ओके। सो टी डी यानी कि house, height of the house is h in the bracket one plus tan alpha into cot beta, hence proved, okay, कर लीजिए।